वेल्कम फ्रेंड्स अलफ अध्यन पर, पावर पॉइंट के इंदर आगे बढ़ते हैं अपने रिव्यू टैब के और इससे पहले हम स्लाइट शो टैब, अनिमेशन, ट्रांजिशन, डिजाइन, इंजर्ट और होम टैब को अच्छे से कम्प्लीट कर चुके हैं तो रिव्यू टैब में जैसा की रिव्यू करना है, यानि की चेक करना है, अपनी स्लाइट से हम अगर कोई दूसरी स्लाइट से यहां पर लाना चाहते हैं, कोई स्पैलिंग मिश्टेक है, उसे चेंज करना चाहते हैं, या किसी वर्ड से रिलेटेड कोई दूसरा मीनिंग हम कोई word लिखा है और उसकी spelling mistake है तो हमें यह help करता है. Example के लिए मुझे mango type करना है लेकिन गलती से मैंने यहाँ पर लिख दिया है mango की जगे mango. तो जब हम spelling पर जाएंगे तो side में आप देखेंगे spelling एक option यहाँ पर task बार खुल चुका है और इसके अंदर से जो spelling हमें सही लगती है mango की उस पर जाकर हम change कर देंगे. यह हमें लगता है कि हमारे दुवारा लिखी गए spelling ठीक है लेकिन computer उसे फिर भी गलत बता रहा है तो उस चीज को हम computer की dictionary में add करा देंगे. जैसे कोई नाम है अगर उसमें mistake आ रही है और नाम की spelling बिल्कुल ठीक है तो हम उसे वहां पर add करा देंगे और अगर हम add नहीं कराना चाहते तो उसे ignore करके फिलाल के लिए बंद कर देंगे. तो यहां पर हमारी spelling mistake है तो mango पे किलिक करते हुए हमने नीचे से कर दिया है change change all का मतलब अगर यह words कहीं और भी slides पर है तो सभी जगे से वह change हो जाएगा. अब जैसे हम change पे किलिक करेंगे तो okay press करते ही हमारी यहां पर spelling हो चुकी है उसकी बिल्कुल ठीक. उसके बाद एक option है आपर thesaurus याने कि किसी words related मिलता जुलता आप कोई और word चाहते हैं example के लिए हम यहां पर लिखते थे हैं brave अब brave बिल्कुल common word है और अगर हम इसकी जगे कोई दूसरा word चाहते हैं तो thesaurus पे जैसे ही हम किलिक करेंगे side में आप देखेंगे उससे related यहां पर सारे options आ चुके हैं अब अगर हम उसे replace करना चाहते हैं तो just उस पे किलिक करते ही insert कर देंगे और वहां पर हमारा word replace हो जाएगा तो यह सभी चीजे हम बदल सकते हैं courageous मैंने यहां पर आपको दिखाया और एक word था mango तो suppose हमें इसका translate चाहिए और translate किसी भी language में हो सकता है चाहिए वह Hindi हो French, Spanish, internet वहां पर आपका connect होना चाहिए और उसके बाद आप उससे translate कर सकते हैं सबसे पहले देख लेते हैं translate, translate पे किलिक करते ही mango और नीचे की तरफ आप देखेंगे उसका Hindi में translate होके आ रहा है आप चाहें तो उसे French, Spanish किसी भी language में उसको क्या बोलेंगे वह यहां पर देख सकते हैं जैसे mango को French में बोलते हैं M-A-N-G-U-E आप यहां पर अगर उसकी spelling type करें manually तो वह बिल्कुल उसमें mistake आपका बताएगा अगर वह words dictionary में add नहीं है जोकि यहां पर दिखा रहा है French word हमारा एक error शो कर रहा है क्योंकि अभी currently जो हमारी dictionary है वह है English की dictionary तो क्यों न हम उसकी language बदल दें अगर हम अपने presentation के अंदर French language को change कर देते हैं तो फिर हमारी English words की जो dictionary है वह change होकर French की dictionary बन जाएगी और French में आने वाले words में red color की line शो नहीं होगी set proofing language पे हम जाएंगे F की को press करेंगे F की press करते ही French हम default कर देंगे यानि की आगे तक के लिए हमारी settings अब French language में हो चुकी है और French language में आने वाले words में फिर वो mistake नहीं दिखाएगा आप देखेंगे उस तर related यहां से words दिख रहे हैं आप again एक बार selection कीजिए फिर से proofing language बदलिए क्योंकि पुराने words English में ही यहां पर चेक हो रहे हैं अगर इस तरीके से आप वापिस से बदलते हैं default करके तो उन words को भी वो उस dictionary से चेक करेगा तो यह देखिए अपने आप यहां से spelling यहां पर red line आ रहे थी वो हट चुकी है और courageous word में वो red line की spelling को show कर रहे हैं क्योंकि हमारी जो dictionary है अब set हो चुकी है French dictionary तो इसी तरीके से अगर आप वापिस से dictionary बदलना चाहें बदल सकते हैं English United States को हम default कर देते हैं ओके प्रेस करने पर हमारी English words की dictionary में अब spelling mistake show नहीं होगी और जो English से other words है और वो उसमें यहां पर red color का आपको marks दिखेगा तो आप language असे से समझ चुके हैं translate समझ चुके हैं spelling and thesaurus command को अच्छे से clear कर चुके हैं अब अगर हम यहां से smart look up देखना चाहें तो किसी भी word को हम select कर लेते हैं जैसे mango और smart look up पे click करेंगे तो उससे related words यहां पर search होंगे और उसके बारे में हम यहां से देख सकते हैं तो एक तरीके से internet connect होने पर हम उसको smart look up के जरीए उसके बारे में यहां पर देख पाएंगे चेक accessibility के अंदर से हम यहां से चेक कर सकते हैं कि यहां पर हमारी slides पर कोई issue नहीं है सब proper तरीके से यहां पर run हो रहा है spelling mistakes वगएरा तो हमारी है ही साथी साथ सभी जो command से वो अच्छे से work कर रही हैं यहां पर new comments के अंदर से अगर हम comments डालना चाहें तो new comment के बारे में उसका amount हम डाल देते हैं जैसे rupees 80 kg या courageous पर हम डाल देते हैं यहां पर हमने डाल दिया Mr. Narendra Modi तो हमने कुछ comments यहां पर डाले हैं आप देख पाएंगे वो sign यहां पर show कर रहे हैं और click to show option आ रहा है जैसे हम click करेंगे वो side में उसके जो comments हैं वो highlight कर रहे हैं show comments को अगर हम बंद कर दें तो side वाला हमारा task bar आ रहा था वो यहां से हम hide and show करा सकते हैं या show markup के अंदर से उसके जो symbols हैं छोटे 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 वो भी यहां पर visible नहीं रहेंगे previous या next यहां से highlight करने के लिए हमने जो comment डाला हुआ है वो यहां से आप देख पाएंगे highlight हो रहा है और यहां से वो selection भी हो रहा है आप चाहें तो delete यहां से भी कर सकते हैं सारे comments को या यहां से भी cross पे click करते हुए उन comments को हटा सकते हैं तो normally comments किसी भी word के बारे में कोई उसका similar meaning या किसी भी तरीके से उसका कोई person है तो उसका contact number या address के लिए हम use कर सकते हैं तो यह हमने options देखे proofing के बारे में look up के बारे में comments के बारे में अब है option compare का अगर हम अपनी slides में कोई डूसरी slides को जोड़ना चाहते हैं और हमने वो slides बना रखी है तो compare पे click करते ही हम उस slides पर click करेंगे जहां भी हमारी presentation बनी हुई है merge click करते ही वो slides में add हो जाएंगे आप देखेंगे उपर एक option आ रहा है inserted self अध्यन गुरुजी जैसे ही click करेंगे यह slides हमने पहले बनाई थी वो हमारी यहां पर add हो चुकी है अब एक option है यहां पर previous या next जो जो हमारे options यहां से पूछ रहा है क हम इस slides को यहां पर रखना चाहते हैं या नहीं हम करा देते हैं यहां से accept तो वो permanently हट जाएगा और अगर हम यहां से उसे end review कर देते हैं तो फिर हमारा properly यह सारा review जो है वो बंद हो जाएगा और फलाल के लिए जितनी भी हमारी slides हैं वो permanently यहां पर आ जाएगी तो accept and reject के and end review से finally उसको submit करके बंद कर सकते हैं एक option है यहां पर hide ink का अगर हम अपनी slides को run कराते हैं सपोज यहां से हम shift F5 प्रेस करके current slides को run करा रहे हैं और right click करते हुए एक pointer option से pen choose कर दिया है और कुछ चीज़े हम यहां से mark out कर रहे हैं अब mark out करने के बाद जब हम escape प्रेस करेंगे बहार आएंगे slides से तो यह हमसे पूछ रहा है कि आप यह ink annotation रखना चाते हैं yes हम keep पे click करेंगे और यहां से अब हम ink को हटाना चाते हैं या नहीं वो यहां पर options हैं आप कर देंगे delete all ink तो सभी presentation से वो ink हट जाएगी फिलाल इसी slides से हटाना चाते हैं या उसे hide करना चाते है तो यह सारा काम आप यहां से use कर पाएंगे और अपने slides को notes के अंदर add भी करा सकते हैं लेकिन उसके लिए हमें पहले file को save करना होगा और हमारा one note install होना चाहिए सबसे पहले हम इसको save कर देते हैं save करने के बाद जैसे लिंक notes करेंगे यहां पर हमारी exe enable नहीं है इस वज़े से हम अपने notes को link नहीं कर पाएंगे otherwise हमारा जो file है वो हमारे one note के साथ link हो जाएगा तो यह थे हमारे review tab के options जिसमें हमने proofing, language, comments, compare और ink के बारे में सीखा next वीडियो में हम view tab को complete करेंगे और उसके बाद कुछ presentations को बनाना सीखेंगे powerpoint के अंदर वीडियो आपका कैसा लगा आप like करके और comments करके जरूर बताएं मिलते हैं अगली वीडियो में thank you for watching bye bye करड़ एंदर रख प्राइब एंदर झाल कर वीडियो